हमारे पास आ चुका है Conformal Mapping. ओके, इससे पहले हम जो है आपको क्या किए थे, Mapping के बारे में आपको हम पढ़ाए थे। ओके, अब देखिए इस Mapping में हम पढ़ा चुके थे, उसमें देखे थे। अब देखिए यहाँ पर एक Conformal Mapping है, इसका भी हम डिफिनेशन देखेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसका छोटा सा डिफिनेशन वो देख लेते हैं। लेट W बराबर में f ऑफ z बराबर का u प्लस का आयोटा भी। ओके, अब कहता है ये क्या चीज, W बराबर में f of z u plus का आयोटा भी। ओके, ये f ऑफ z जो है ये W का काम कर रहा है। ओके, तो जनरली W बराबर में हम लोग u प्लस आयोटा भी लिखते हैं। ओके, तो अब यहां पर देखिए वेयर क्या चीज, वेयर u बराबर में u x y, okay, and v बराबर में, मतलब आपको ये जो v में जो लिखते हैं हम लोग v x y लिखते हैं ना, यस v x y, ये चीज हो गया। ओके, फिर हम लोग यहां पे कहते हैं let the transformation, transformation W बराबर में f of z, okay, map a point, a point. अब यहां पर जैसे हमने ले लिया पी जेड जीरो, क्या चीज है ये, पी जेड जीरो बराबर का, आप पी जेड जीरो लिखिए या फिर आप इसको ऐसा भी लिख सकते हैं एक्स जीरो या फिर एक्स नोट भी कहते हैं, why not ऐसे। Okay, of the Z plane. तो ये अपना जो होगा जेड प्लेन के लिए होगा। ये जो हम लिख रहे हैं डिफिनेशन, इसके लिए बिल्कुल दिक्कत नहीं लेना, मैं इसे समझा दूंगा। ओके, चलिए अब यहां पर ये जेड प्लेन हो चुका है, to a point, to a point. अब ये पी है तो यहां पर एक पी डैश ले लेते हैं, और ये जो है अपना किसके लिए, ये तो जेड प्लेन के लिए, ये अपना डब्ल्यू प्लेन के लिए। ओके, तो डब्ल्यू डॉट लिए। ओके, यहां पर डब्ल्यू वाला में जो चल, चलता है यू और भी। अब देखिए ये चीज है और ये किस में होगा, मैं लिख दूं of the W plane, W plane. देखिए तो ये चीज आपको यहां पर क्लियर हो गया होगा। अब मैं यहां पर एक छोटा सा काम करने वाला हूं, वो देखिए क्या चीज। तो अपने को सबसे पहले हम लोग Conformal Transformation की बात करेंगे। यहां पर मैं एक छोटा सा नाम लिख रहा हूं, वो है कन्फॉर्मल ट्रांसफर। ये जो ये समझा देते हैं, अभी फिगर के द्वारा समझ जाइएगा, बिल्कुल आसान है। देखिए Transformation, देखिए ये एक्चुअल में क्या है, तो ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले मुझे ये जो काम किए, पहले मैं फिगर के द्वारा आपको इसको दर्शाना चाहता हूं। तो पहले फिगर हम छोटा सा देख लेते हैं। जैसे हमने एक, आ, एक फिगर ले लेते हैं, चलिए ये इस तरीके से अपन एक फिगर ले लिया। देखिए यहां से हम एक फिगर ले लें, देखिए ये फिगर अपन ले लिया। ओके, अब देखिए अब इस फिगर का हम लोग क्या उपयोग करने वाले वो ध्यान से देखिएगा। तो यहाँ पर हमने ये तो आप जानते हैं ये वाई एक्सिस होगा। ओके, अच्छा ये नहीं दिख रहा तो मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूँ, और ये अपना एक्स एक्सिस होगा। क्लियर, ये अपना ओरिजिन होता है। अब देखिए मैं आपको बता दूं, हमें जो है यहाँ पर देखिए एफ ऑफ जेड वाला बार you plus iota भी है, इसके लिए दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर यू के जगह पर ये वाला पार्ट और भी के जगह पर ये पार्ट। ओके, तो Transformation जो होगा मैप अ पॉइंट, ये पी जेड जीरो, ये मतलब आप ये लिखिए या फिर ये लिखिए, बात वही होगा। तो अगर मैं यहाँ पर एक मान लिया ना, मेरे पास एक ये है, ये यहाँ से एक कर्व है। ओके, और ये कर्व, अच्छा मैं खींचता हूँ, देखिए इस तरीके, इस तरीके से अपन एक कर्व लिया। ओके, सही से नहीं बना लेकिन आपको इस तरीके से लेना है। अब देखिए ये कर्व लिया और एक यही इसी पॉइंट से एक दूसरा कर्व, अच्छा ये कर्व थोड़ा सा मामला गड़बड़ा गया। अच्छा हम देख लेते कोई फिगर बेहतर वाला हो तो जिससे कर्व बन जाए। ओ एक्चुअल में तो कुछ ऐसा है ही नहीं है, चलिए फिर भी देखते हैं। इस तरीके से अपन एक दूसरा कर्व लिया। क्लियर। अब देखिए मैं इस कर्व की अगर मैं बात कर लूँ तो काफी अच्छी चीज है कि इसका नाम अपन दे दिया सी वन और इसका नाम दे दिया सी टू, राइट। तो ये दो कर्व है अपने पास, सी वन और सी टू। और ये जो है आपको ये देखिए ये ऐसे चल रहा है, ये इस डायरेक्शन में, डायरेक्शन देख लीजिए यहाँ पे इसका डायरेक्शन मायने रहता है जिसको हमने बोल दिया थीटा। क्लियर है। अब देखिए ये जो बना अपना ये जेड प्लेन का है, किसका, तो मैं इस जेड प्लेन वाले को जेड नोट से लिखिए या फिर आपको ऐसा दिखाइए एक्स नोट या वाई जीरो, इस तरीके से। अब देखिए ये तो अपना हो चुका है एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस पे। अब जो हम लोग काम करेंगे यहां पर एक छोटा सा काम करेंगे। अब इसका जो ट्रांसफॉर्म होगा वो अपना जो होगा, देखिए इस आ, ये तो जेड प्लेन का हो चुका है। अभी हम जो, अभी हम लोग जो लेंगे वो किस प्लेन का लेंगे, डब्ल्यू प्लेन का। तो देखिए डब्ल्यू प्लेन में भी हम लोग सेम काम करेंगे। देखिए कैसे, ये जो है मेरा ये पॉइंट है और ये इस पॉइंट से अपन एक ये ले लिया। ओके, ये कर्व है। ओके, एंड मैं दूसरा कर्व यहां यहीं से इसी पॉइंट से अपन उठाने वाले दूसरा कर्व। क्लियर, थोड़ा सा ये आपको ऐसा हो गया होगा बट देख लेते फिर भी। यहां से इस पॉइंट से अपन लिया, यस, ओके, ये कर्व है, चलिए हटाइए। तो ये हमारे पास दूसरा कर्व है। अगर ये सी टू है, ये सी वन है, तो इसका जो ट्रांसफॉर्म होकर आया ये भी आपको ये, ये इसका जो ये जो कर रहा है ये क्या कर रहा है आपको, ये आपको क्लॉकवाइज चल रहा है एंगल। ओके, मतलब आपको इस तरीके से, ये भी इस तरीके से। अगर ये चेंज हो जाएगा ना डायरेक्शन तो आपका दूसरा फॉर्म में आ जाएगा, तो वो भी पढ़ेंगे जब चेंज होगा तो। ओके, फिलहाल इस पे देखिए ये तो अपना शून्य होगा बिल्कुल। इसका नाम दे दिया ये P, यहां पर पी जेड जीरो था ना, यहां पर ये डब्ल्यू वाला में मैं आपको पी डैश ले लेते हैं। ये ये डिफिनेशन जो बोला वही चीज को अपन यहाँ पे मेंशन कर रहे हैं, कोई नई चीज नहीं है। ओके, और इसका सी टू सी वन, आप इसका नाम कुछ और दे सकते हैं, ये तो यू भी पे काम होगा।
अब देखिए ये इसका नाम ये C2 था ना, तो मैं C2 ही लिखता हूं और इसका डैश कर देता हूं, और ये C1 है तो C1 dash. आप इसको कुछ और भी नाम दे सकते हैं, जैसे आपको अदरवाइज कुछ नाम देना हो तो वो भी दे सकते हैं, गामा टू गामा वन, इस तरीके से भी। तो ये अपना जो बना किस फॉर्म पर बना मालूम है आपको? तो यहाँ पर मैं एक छोटा सा बात लिखना चाहता हूँ, वो लिख देता हूँ यहाँ पर। अच्छा ये नहीं दिख रहा, मैं एंड थोड़ा सा मैं बड़ा कर देता हूँ। देखिए जेड प्लेन, किसमें, ये जेड प्लेन है, ओके। तो ये जेड प्लेन की बात थी, तो इसका ये Transformation है। अब देखिए ये जो कन्फॉर्मे क्या क्या लिखा हुआ, Conformal transformation, ओके। तो ये देखिए अगर आपको इस तरीके से हो तो इसका जो एंगल है, ध्यान से सुनिएगा, एंगल का जो मैग्नीट्यूड होता है ना, अगर उसके डायरेक्शन सेम हो, डायरेक्शन सेम हो, डायरेक्शन सेम हो, देखिए डायरेक्शन सेम हो तो हम उसे Conformal Mapping कहते हैं। इसका सिंपल सा डिफिनेशन भी आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन अगर सेम होता है तो उसे हम क्या कहते हैं, Conformal transformation. जैसे मैंने ये फिगर में देखा, और एक्चुअल में जो डिफिनेशन बोल रहा था एग्जाम में पूछे हुआ डिफिनेशन, क्या चीज पूछे हुआ, तो Conformal Mapping का डिफिनेशन पूछा हुआ है। तो आपको मैं बता दूं Conformal Mapping का डिफिनेशन पूछे आप ये लिखिएगा, और अगर फिगर दिखाना हो तो ये फिगर दिखा दीजिएगा, ओके। चलिए अब इसमें एक और चीज है, ये तो Conformal transformation हो चुका है। अब हम लोग चलेंगे यहां पर एक छोटा सा और पॉइंट है जिसका नाम है आइसोगोनल। क्या नाम है? आइसोगोनल। अब देखिए आइसोगोनल पे हम लोग चलने वाले हैं, आइसोगोनल Transformation, Transformation. अब देखिए इसका हम लोग फिगर देखने वाले हैं। आ, एक चीज याद रखिए, ये फिगर आपको यहां पर भी हो सकता है, तो ये फिगर का चेंज मॉडरेट हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं, सिर्फ डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड की बात होती है, ओके। ये नीचे भी हो सकता है, इसके लिए कोई दिक्कत नहीं लेना फिगर में, ओके, समझ में आया। और ये जेड प्लेन है और ये अपना क्या था, डब्ल्यू प्लेन ना, ये डब्ल्यू प्लेन है, ये चीज है, इसका ट्रांसफॉर्म इधर हुआ तो इसमें कोई दिक्कत नहीं। ये जगह भी आपको यहाँ पर चेंज हो सकता है, कोई मुश्किल नहीं है। ये प्लेस इसका चेंज होकर नीचे भी आ सकता है, इसमें भी दिक्कत नहीं है, ओके। डायरेक्शन सेम होना चाहिए कन्फॉर्मल के लिए। अब हम लोग चलेंगे आइसोगोनल Transformation. अब देखिए ये क्या होता है एक्चुअल में, इसकी हम बात कर ले तो इसमें जो होता है ना, ये जो डायरेक्शन है ना, अच्छा पहले फिगर मैं एक बना लेता हूँ, एक बड़ा प्यारा सा फिगर ले लेते हैं। देखिए हम ये फिगर अपन ले लिए, ओके। अब देखिए इस फिगर की खासियत यूं होगी कि यहां पर मैं ये दे देता हूं। अब यहां पर देखिए मैं सेम टू सेम ऐसा ही पार्ट उतारने वाला हूं, तो इसके लिए अपन क्या करेंगे, तो वो देखिए अपन इसके लिए एक छोटा सा काम करते हैं। ये वाई एक्सिस, ये एक्स एक्सिस है, मैं मान लिया मेरा ये पॉइंट है और यहां से अपन एक कर्व लिया। अच्छा कर्व सही नहीं बनता तो इसके लिए दिक्कत नहीं लेना, थोड़ा सा आप बुक का अगर सहारा ले तो कोई दिक्कत नहीं, वरना ये टेढ़ा हो जा रहा है इससे। ओके डोंट वरी, यस थोड़ा सा कर्व बना। चलिए <laughs> थोड़ा टेढ़ा हो गया नहीं, चलिए डोंट वरी। तो देखिए अब मेरे पास ये कर्व है इस तरीके से, ये सी वन और ये सी टू, नाम दिए थे उसमें भी C one C two, okay, ये अपना जीरो। अब देखिए ये जो है अपना जेड प्लेन के लिए बात होगी, किसमें, जेड प्लेन की बात होगी। और ये जो अपना होगा, आप इसे क्या लिखते हैं, ए, क्या लिखते हैं, ये, ये एक्स नोट वाई नोट है, ओके, या फिर आपको पी जेड नोट भी हम लोग यहाँ पर इसको क्या करते हैं, मेंशन करते हैं। तो मैं यहाँ पर पी जेड नोट भी मेंशन कर सकता हूँ, ओके क्लियर। अब इसका जो ट्रांसफॉर्म होगा, आइसोगोनल की बात करते हैं, तो इसमें भी हम एक फिगर लेंगे, क्या लेंगे, एक फिगर लेंगे। देखिए मैं यहाँ से एक क्या करता हूँ, एक सिंपल सा, ये देखिए ये अपना ले लिया ग्राफ। अब देखिए मैं इस पर आपको अगर मैं दिखा दूं तो क्या दिखाऊंगा, छोटा सा चीज है, इसे भी अपन वाई एक्सिस कह दिया, सॉरी हम तो ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं ना, तो ये वाला किस पर होगा, ये जेड प्लेन है तो ये डब्ल्यू प्लेन की बात होगी, तो इसमें आपको यू और भी मिलेंगे, यू और भी। अब यहाँ पर इसका जो ट्रांसफॉर्म होगा, इसमें देखिए इसका जो डायरेक्शन होगा ना वो, वो आपको ये डायरेक्शन है, ओके, ये थीटा, क्लियर, एंगल थीटा है। और इसमें जो डायरेक्शन होगा वो थोड़ा सा चेंजिंग होगा। देखिए मैं इस पॉइंट से अगर मैं ले लिया ये, ये ऐसा ले लेते, देखिए यस, ज्यादा टेढ़ा मतलब सीधा हो गया बिल्कुल, क्या मैं थोड़ा सा इनको और ओके, और यहां पर एक ये वाला पार्ट हो चुका है एंड एक और ले लिया, यस। अब देखिए ये सी टू है, ये सी टू डैश बोल देंगे, इसको सी वन डैश कह देंगे। इसका जो एंगल होगा, ये वाला पार्ट, ये जो एंगल होगा ना, ये जो डायरेक्शन होगा इसका सेम अगर हो जाए तो हम इसे कहते हैं कन्फॉर्मल। बट अगर हम इसका डायरेक्शन जो होता है ये चेंज कर दे, थीटा तो रहेगा लेकिन इसका जो ये, ये, ये क्या था आपकी क्लॉकवाइज चल रहा था, ये आपको अपोजिट हो जाएगा इसके। ये देखिए मैं एंगल चेंज कर रहा हूँ, एंगल चेंज का, एंगल चेंज मतलब आपको एंगल तो सेम है बट डायरेक्शन की बात हो रही है, किसकी डायरेक्शन की यहाँ पर। तो मैं डायरेक्शन के लिए छोटा सा मैं ये चेंज कर देता हूँ, ये देखिए इसके जस्ट ये अपोजिट हो चुका है, थीटा सेम है, थीटा में कोई दिक्कत नहीं है, ओके ओके। अब देखिए ये चीज हुआ, मैं इसको नाम दे दूं पी, ओ सॉरी पी डैश, अच्छा पी डैश होता है पी डैश में, तो पी डैश डब्ल्यू नॉट, ये डैश कर दिया, दोनों अलग है, ये सी टू डैश इसलिए कर दिया क्योंकि दोनों सेम ना हो जाए, ओके। तो ये जेड प्लेन है और ये आपको डब्ल्यू प्लेन में बना, ये अपना क्या है शून्य, यहाँ से आपको स्टार्ट हुआ। तो देखिए हमारे पास दो चीज था यहाँ पर, एक चीज था आपको कन्फॉर्मल, दूसरा था आइसोगोनल Transformation. और सबसे पहले डिफिनेशन, डिफिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि काफी मरतबा ये पूछ चुका है।
ओके, तो डिफिनेशन आपको समझ में आया। एफ ऑफ जेड हमारे पास कोई फंक्शन u plus iota भी है जिसमें u x y and v x y, ये जो है ना ये पूरा नाम हुआ है इसका, u का एक्स वाई, एक्स वाई के टर्म में, v जो हुआ ये आपको ये भी एक्स वाई के ही टर्म में है। फिर Transformation जो होगा वो आपको देखिए पी जेड नोट में लिया गया यहाँ पर, ओके, जिसको एक्स जीरो या वाई जीरो पे डिपेंड करिए, इसे जेड प्लेन में टू है। अगर पी डैश हम लोग डब्ल्यू नोट ले रहे हैं, ये भी आपको किस में करना है, डब्ल्यू प्लेन में, क्योंकि डब्ल्यू के लिए काम करेंगे, और ये आपको you note और we note के लिए ऑफ the किस में, डब्ल्यू प्लेन में। ओके, तो ये कन्फॉर्मल के लिए था। कन्फॉर्मल के लिए हम लोग जानते हैं क्या चीज होता है, उसका मैग्नीट्यूड और जो डायरेक्शन होता है वो सेम होता है, Conformal Mapping कहलाता है। ओके, इसका फिगर आपको नीचे ऊपर इधर उधर हो जाए उससे कोई दिक्कत नहीं होता। आइसोगोनल में, आइसोगोनल में क्या होता है कि इसका जो आपको एंगल होता है, ये जो मैक एंगल, ये एंगल क्या करता है कि आपको डायरेक्शन इसका देखिए, ये आपको क्लॉकवाइज है, ये आपको एंटी क्लॉक है, मतलब चेंज हो गया डायरेक्शन। ओके, तो यहां पर आपको जो डायरेक्शन जो चेंज हो जाता है ना, इसलिए आपको ये होता है आइसोगोनल Transformation. ठीक है, देखिए हमारे पास ये क्वेश्चन है, स्टेट एंड प्रूव, ये थ्योरम एक्चुअल में क्या है, ये आपको थ्योरम है, और इस थ्योरम की अगर मैं बात कर लूं, state and prove the sufficient condition for W बराबर में एफ ऑफ जेड, ये यहां पर है रिप्रेजेंट अ कन्फॉर्मल। देखिए क्वेश्चन आपका यहीं पर है। ओके, ये 2012, 2015, 2017, ये कल सफिशिएंट है और एक नेसेसरी। पहले हम लोग सफिशिएंट ही देखेंगे, और ये काफी मरतबा पूछा हुआ है, लेकिन ये थोड़ा बड़ा है, वीडियोस काफी बड़ी लंबी हो जाएगी, मतलब ज्यादा लंबी हो जाएगी, इसलिए इसे हम जो है कल सॉल्व करेंगे। और ये काफी इंपॉर्टेंट है, क्या है, काफी वीवीआई क्वेश्चन है और ये काफी मरतबा पूछा हुआ है, वो देख सकते हैं, और इस पर हम लोग कल डिस्कशन करने वाले हैं। तो चलिए आज हम इसमें इतना ही रहने देते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। ओके।